हेलो दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Motilal Oswal के अंतर्गत इंट्राडे ट्रेडिंग में stop Loss order कैसे लगाना है। मतलब कि आप इंट्राडे ट्रेडिंग में अगर आप सीधा बाय करेंगे तो बाय के साथ ही आपका Stop Loss तुरंत लग जाएगा, उसको कहते हैं stop Loss order. बाय करते ही तुरंत Stop Loss का लगा देना। तो दोस्तों आज मैं आपको वो लाइव ट्रेडिंग करके दिखाने वाला हूँ Stop Loss order के साथ इंट्राडे में। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आपको मार्केट से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों चलते हैं एमओ इन्वेस्टर ऐप की ओर। अगर आप एमओ इन्वेस्टर ऐप को लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। तो इस इंटरफेस में अब आपको जिस भी स्टॉक्स में इंटरडे Stop Loss order लगाना है उस स्टॉक्स को यहाँ पर आप सर्च बार में क्लिक करके सर्च करके सीधा बाई कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च बार में क्लिक करूंगा तो यहाँ पर वो स्टॉक्स सर्च करके आप सीधा बाई कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कोई भी एक स्टॉक सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं सर्च करते ही आपके पास स्टॉक्स आ चुके हैं। अब आपको जिस भी स्टॉक्स को बाई करना है उसमें आप सिंपली एक क्लिक करके बाई कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर आप बाई वाले बटन में जाकर इंटरडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और दूसरा तरीका यह है दोस्तों कि आप नीचे वॉच लिस्ट में क्लिक करके भी जा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप नीचे में देख सकते हैं हमारे पास पांच ऑप्शन है, home, portfolio, trade, watch list and report का। तो यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट में क्लिक कर लेना है। वॉच लिस्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला हमें निफ्टी फिफ्टी का पहले से ऐड हुआ दिखता है, जो कि ये Motilal Oswal ने खुद ऐड करके पहले से रखा रहता है वॉच लिस्ट में। उसके बाद आप देखेंगे पूनम, उसके बाद देख रहे हैं सेकंड में पूनम स्टॉक्स। तो दोस्तों ये दोनों वॉच लिस्ट मैंने खुद ऐड किया है। तो आप इस प्रकार से वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपको वॉच लिस्ट क्रिएट करना नहीं आता है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं कि वॉच लिस्ट क्रिएट कैसे करना है एमओ इन्वेस्टर ऐप में। तो दोस्तों आपको सिंपली सबसे पहले वॉच लिस्ट क्रिएट कर लेना है कि आप कौन से स्टॉक्स में intraday trading stop loss order के साथ करने चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने खूब सारे स्टॉक्स ऐड करके रखे हुए हैं। आप जिस भी स्टॉक्स में आपको इंटरडे ट्रेडिंग करना है उस स्टॉक्स को सिंपली एक बार क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर जोमेटो के स्टॉक्स में Stop Loss order लगाकर दिखाने वाला हूँ इंटरडे में। तो मैं यहाँ पर जोमेटो के स्टॉक्स में एक बार क्लिक कर लिया। उसके बाद यहाँ पर हम बाई वाले बटन में क्लिक कर लेते हैं। बाई वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें प्रोडक्ट टाइप में तीन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला है डिलीवरी, दूसरा है इंटरडे और तीसरा है एमटीएफ। तो दोस्तों अभी हमें इंटरडे में बाई करना है तो हम इंटरडे सेलेक्ट करके रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें ऑर्डर टाइप में भी तीन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला है लिमिट, दूसरा है मार्केट और तीसरा है Stop Loss. तो अभी मैं Stop Loss order लगाकर दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पर हमें Stop Loss order में क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही मैं Stop Loss order में यहाँ पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं मेरे पास दो ऑप्शंस आते हैं, पहला है लिमिट प्राइस का, उसके बाद दूसरा है ट्रिगर प्राइस का।
तो दोस्तों आप जब भी stop Loss order लगाएंगे तो आपको लिमिट प्राइस के साथ ही लगाना होगा, आप मार्केट प्राइस के साथ Stop Loss order नहीं लगा सकते एमओ इन्वेस्टर ऐप में। तो दोस्तों आप आपको लिमिट प्राइस डिसाइड करना होगा। तो आप लिमिट प्राइस चाहे तो आप मार्केट प्राइस को भी लिमिट प्राइस के थ्रू लिख सकते हैं। जैसे कि आप लिमिट प्राइस में यहाँ पास पैंसठ रुपया पैंसठ पैसा भी लिख सकते हैं, जो कि अभी हमारा मार्केट प्राइस है। अगर आप करेक्ट पैंसठ रुपया लिखते हैं तो हो सकता है आपको काफी देर वेट करना पड़े और हो सकता है कि आज पोजीशन बने ही ना, क्योंकि अगर ये पैंसठ रुपये आएगा ही नहीं तो आपका पोजीशन बनेगा ही नहीं। इसलिए हमें जो भी मार्केट प्राइस चल रहा है उसी मार्केट प्राइस को हम लिमिट प्राइस में लिख लेंगे। उसके बाद आप जो भी Stop Loss लगाना चाहते हैं उसको एसएल ट्रिगर प्राइस में लिखना होता है। तो अब मैं आपको लाइव ट्रेडिंग करके दिखा देता हूं। अभी मैं लिमिट प्राइस में जो भी मार्केट प्राइस चल रहा है उसी को लिख लेता हूं। जैसे कि मैं यहाँ पास पैंसठ रुपया सत्तर पैसा लिख लेता हूं। उसके बाद यहाँ पर हमें क्वांटिटी डिसाइड कर लेना है। आप प्लस आइकॉन में क्लिक करते जाएंगे तो आपका क्वांटिटी बढ़ते जाएगा। उसके बाद माइनस आइकॉन में क्लिक करेंगे तो आपका क्वांटिटी कम होते जाएगा। तो आपने पहले क्वांटिटी डिसाइड कर लिया, उसके बाद लिमिट प्राइस में मैंने अपना लिमिट प्राइस लिख लिया। आप अगर चाहते कि पैंसठ रुपए में खरीदेंगे करेक्ट तो आप पैंसठ रुपए लिख सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर इमीडिएट बाई हो जाए इसलिए मैंने मार्केट प्राइस को लिमिट प्राइस में लिख दिया है। उसके बाद अब एसएल ट्रिगर प्राइस में आपको Stop Loss लिख लेना है। जैसे कि अभी हमारा जोमेटो का मार्केट प्राइस चल रहा है पैंसठ रुपये पैंसठ पैसा, तो अब मैं चाहता हूं कि जोमेटो गिरकर जब भी अंठावन रुपये जाएगा तो मैं उसमें सेल कर दूंगा, या फिर मैं चलो डिसाइड कर लेता हूं कि साठ रुपए तक अपना Stop Loss रखूंगा। मतलब कि जब भी गिरकर साठ रुपए जाएगा तो साठ रुपए में मैं जोमेटो का शेयर जो मैंने बाई करके रखा था उसको सेल कर दूंगा, तो वो हमारा होगा Stop Loss. उसको हमें ऐसे ट्रिगर प्राइस में लिखना होगा। तो हम यहाँ पर ऐसा ट्रिगर प्राइस में साठ रुपए लिख लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से इतना ही सिंपल है Stop Loss order. हमने प्रोडक्ट टाइप में इंटरडे सेलेक्ट किया, उसके बाद ऑर्डर टाइप में Stop Loss, Stop Loss में हमें दो ऑप्शंस मिलते हैं, लिमिट प्राइस और एसएल ट्रिगर प्राइस। तो लिमिट प्राइस हमने मार्केट प्राइस को लिख लिया, उसके बाद ट्रिगर प्राइस को हमने जो Stop Loss लगाने वाले हैं उसको यहाँ पर लिख लिया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है। अब यहाँ पर आपको सिंपली बाय में क्लिक करना है, फिर से अगेन आपको यहाँ पर बाय में क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर व्यू स्टेटस में चले जाता हूँ। व्यू स्टेटस में आने के बाद यहाँ पर हमें पेंडिंग में कुछ भी शो नहीं होगा। यहाँ पर हमें कंप्लीटेड ऑर्डर में चले जाना है। कंप्लीटेड ऑर्डर में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से हमारा जोमेटो का एक शेयर बाई हो चुका है। अब मैं आपको यहाँ पर पोजीशन में लेकर चले जाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर पोजीशन में क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारा जोमेटो में एक शेयर में पोजीशन बन गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जोमेटो में एक शेयर बाई हो चुका है Stop Loss order के साथ। अब मैं यहाँ पर पोजीशन में चले जाता हूँ। पोजीशन में आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जोमेटो में पोजीशन बना हुआ है एक शेयर में इंटरडे के साथ, और साथ ही साथ हमारा Stop Loss भी लग चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इंटरडे में Stop Loss order कर सकते हैं। तो दोस्तों इतना ही सिंपल है Stop Loss order के साथ इंटरडे ट्रेडिंग करना। अब मैं आपको इस ऑर्डर को सेल करके भी दिखाता हूं। तो सेल करने के लिए यहाँ पर आपको सिंपली पोजीशन वाला ऑप्शन में जाकर हमारा जो पोजीशन है उसमें एक बार क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें फिर से स्क्वायर अप में क्लिक कर लेना है। स्क्वायर अप में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमने जो क्वांटिटी खरीद के रखा था वो क्वांटिटी पहले से डिसाइड है। अब आप लिमिट प्राइस में सेल करना चाहते हैं या मार्केट प्राइस में? अगर आप लिमिट प्राइस में सेल करना चाहते हैं तो आप लिमिट प्राइस अपने हिसाब से लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको इमीडिएट बाई करके दिखाऊंगा तो मैं मार्केट प्राइस सेलेक्ट कर लेता हूँ। मार्केट प्राइस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम फिर से सेल में क्लिक करेंगे। अगेन हम यहाँ पर सेल में क्लिक कर देते हैं तो अब हमारा ऑर्डर स्क्वायर अप हो चुका है। यहाँ पर हम व्यू स्टेटस में चले जाते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर पोजीशन में चले जाता हूँ। पोजीशन में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा क्वांटिटी यहाँ पर जीरो शो हो रहा है, मतलब कि हमारा पोजीशन स्क्वायर अप हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इंटरडे में stop Loss order लगा सकते हैं। उसके बाद अगर आप सेल करना चाहते हैं तो आराम से सेल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इंटरडे में Stop Loss order. तो दोस्तों अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। THANK YOU.